दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है, अभिनंदन है आपके अपने YouTube channel RN Institute Allahabad में। दोस्तों, जैसा कि थंबनेल पर आप देख पा रहे हैं, आज हम आपसे बात करने वाले हैं यूपी free tablet smartphone yojana पर। दोस्त, लगातार कुछ आपके कमेंट्स आ रहे थे, उस कमेंट को मैंने लिया है और जैसा कि थंबनेल पर आप देख पा रहे हैं, एक लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई है जो कि आपके सामने लिखी गई है। देखिए, आपके सामने लिखा गया है कि tablet smartphone yojana को लेकर एक बड़ी अपडेट आपके सामने आई है, जो कि मैंने अपडेट को आपके सामने रखा है। बहुत सारी आपके कमेंट आ रहे थे। एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगा, लगातार आप मुझसे यह कमेंट कर रहे हैं कि सर मेरे ज़िले की लिस्ट कब आएगी, ठीक है। देखिए भैया, मैं अनवरत आपके लिए लगा हूं और कल भी लगा रहूंगा। जैसे ही कोई अपडेट मुझे मिलती है, ठीक है, जैसे ही कोई अपडेट्स मुझे मिलती है, मैं तत्काल आपके सामने शेयर करने का प्रयास करता हूं। इस समय वर्तमान समय की अगर हम बात करें तो साढ़े सात बज रहे हैं, ठीक है, वर्तमान समय में साढ़े सात बज रहे हैं। अब आप जानिए कि अनवरत आपके लिए काम किया जा रहा है दोस्त, साढ़े सात बजे यह न्यूज़ प्रोवाइड मैं आपके सामने कर रहा हूं, ठीक है। देखिए, लिखा गया है tablet और smartphone yojana को लेकर एक बड़ी अपडेट। लिखा गया है कि सभी विश्वविद्यालय की tablet smartphone की लिस्ट कैसे चेक करें। सवाल आपके मन में आ रहा था कि सर हम अपने विश्वविद्यालय की लिस्ट कैसे चेक करेंगे, ठीक है, तो इन सभी बातों पर मैं बात करूंगा। लिखा गया है अगर लिस्ट में नाम नहीं है तो आप क्या करें। सवाल यहाँ आपका बहुत आ रहा था, सर हमारा तो नाम नहीं है, हम क्या करें, ठीक है। यहाँ आज आपके लिए बेहतरीन सोल्यूशन मैं बताऊँगा। और नीचे यहाँ आप देख पा रहे हैं लिस्ट में नाम कैसे चेक करें। और यहाँ सबसे बड़ी चीज़ मैंने लिखा है, या अपने सेफ्टी के लिए लिखा है, यहाँ लिखा गया है हंड्रेड परसेंट सत्य एवं प्रमाणित। देखिए, कोई भी न्यूज़ चैनल ऐसा आपको नहीं देता होगा कि मैं हंड्रेड परसेंट सत्यता की गारंटी लेता हूँ, ठीक है। अगर कोई कहता होगा तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लेकिन अगर आप RN Institute चैनल से जुड़े हैं तो मैं हमेशा आपको कोई भी ऐसा आप थंबनेल नहीं देखे होंगे जिसमें मैं हंड्रेड परसेंट इस सत्यता की गारंटी नहीं लिखा हूँ, ठीक है, सभी में मैं लिखा हूँ। क्यों? क्योंकि यार जो चीज़ें आपके लिए की जा रही है यह कहीं ना कहीं विश्वसनीय चीज़ें हैं, गलत आपको प्रोवाइड नहीं किया जाता है। अब आपका कमेंट कभी-कभी ऐसा निगेटिव आता है, थोड़ी सी जो है निराशाजनक मुझे लगता है। फिलहाल के लिए कुछ ऐसे पॉजिटिविटी भी आते हैं कमेंट, उस चीज़ को मैं लेके चलता हूँ, बाकी नेगेटिव चीज़ें मैं पीछे छोड़ देता हूँ, ठीक है। देखिए भैया, कभी भी आप चेक कर सकते हैं, मैं हंड्रेड परसेंट सत्य एवं प्रमाणित न्यूज़ आपके सामने प्रोवाइड करता हूँ, बाकी चीज़ें आप स्वयं समझदार हैं, समझ सकते हैं। तो चलिए, सबसे पहले मैं अपडेट दिखाने का प्रयास करता हूं, उसके बाद बची हुई इन सभी बातों पर मैं बात करूंगा।
सबसे पहली चीज़ यहाँ लिखी गई है, हालांकि अगर देखा जाए इस चीज़ को मैं सुबह आपको बताया हुआ था, ठीक है, इसके बारे में भी मैं बात नहीं करूँगा क्योंकि यहाँ देखिए पंद्रह तीन दो हज़ार बाईस को यहाँ अपडेट होना था और सकुशल यहाँ वितरण प्रक्रिया जो है वहाँ कराई गई। इस चीज़ के बारे में मुझे अभी पता चला है कि वितरण प्रक्रिया सकुशल संपन्न करा दी गई है। अब न्यूज़ मैंने सुबह प्रोवाइड किया था, उम्मीद करते हैं कि आप देखे होंगे और इस वितरण समारोह में भाग लिए होंगे, ठीक है। आगे यहाँ देख पा रहे हैं लिखा गया है, थोड़ा सा मैं जूम करने का प्रयास करता हूं और आप देखिएगा। सबसे ऊपर लिखा गया है देखिए कि दो इक्कीस हज़ार विद्यार्थियों को जल्द मिलेगा tablet व smartphone. देखिए यह मुरादाबाद से अपडेट निकल कर आ रहे हैं, मुरादाबाद जिला आप सभी जानते हैं, ठीक है। इसमें लिखा जा रहा है जिले जिले के चयनित विद्यार्थियों को अब जल्द ही tablet और smartphone से लाभान्वित किया जाएगा। प्रदेश सरकार द्वारा चुनाव से पहले जिले में 2000 विद्यार्थियों को इसका लाभ दिलाया जा चुका है। विधानसभा चुनाव से पहले 20,000 विद्यार्थियों को smartphone और tablet का चयन किया गया था। यहाँ लिखा गया है, आप देख पा रहे हैं बेहतरीन तरीके से इन सभी कॉलम में यहाँ आप देखिएगा कि यहाँ देखिए जिले के 20,000 छात्र छात्राओं को फ़ोन और tablet का वितरण किया जाएगा। जैम पोर्टल पर खरीद पूरी हो गई है। यहाँ देखिए अरुण कुमार दुबे जिला विद्यालय निरीक्षक हैं, ठीक है। यहाँ से अब अब जरा सा आप विचार करें, अब भी इससे ऑफिशियल अपडेट नहीं हो सकती है क्योंकि यहाँ जिला विद्यालय निरीक्षक के द्वारा यह न्यूज़ निकाली जा रही है। बाकी चीज़ें आप स्वयं समझदार हैं, समझ सकते हैं, ठीक है। चलिए देखिए बाकी चीज़ों पर मैं बात करूंगा। यहाँ लिखा गया है सभी विश्वविद्यालय की लिस्ट हम कैसे चेक करें। मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप अपने विश्वविद्यालय की लिस्ट चेक करना चाहते हैं tablet और smartphone की, तो आप अपने विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर विजिट करें। वहां पर जैसे ही कुछ अपडेट्स निकल कर आती है आपके विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर तत्काल जो है प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। इतना चीज़ें आप करेंगे। नीचे एक चीज़ लिखी गई है, यहाँ आप देख पा रहे हैं, अगर लिस्ट में नाम नहीं है तो क्या करें। मैं हमेशा से आपको कहा है कि अगर लिस्ट में आपका नाम नहीं है तो आपको तनिक भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, तत्काल आप अपने कॉलेज में संपर्क कीजिएगा, ठीक है। हालांकि ऐसा नहीं है, जितने भी बच्चों का एडमिशन हुआ है लगभग लगभग मैं 99% की बात करूंगा, इसमें मैं 100% की गारंटी नहीं लूंगा, ठीक है। मैं 99% की गारंटी लूंगा कि सभी का चयन हुआ है, ऐसा कोई बंदा नहीं है जिसका चयन नहीं हुआ है। तो फिलहाल के लिए आप अपने कॉलेज में संपर्क कीजिएगा, अगर आपका नाम नहीं है तो आपके कॉलेज वाले उचित सोल्यूशन बताएंगे, ठीक है। यहाँ देखिए लिखा गया है लिस्ट में नाम कैसे चेक करें। लिस्ट में नाम भैया आप अपने कॉलेज के माध्यम से चेक कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप ऑनलाइन मोड में अपना नाम चेक कर लेंगे, ठीक है। ना ही ऑनलाइन हुआ है और ना ही ऑनलाइन आप चेक कर पाएंगे। हालांकि ऑनलाइन तो आपके कॉलेज वाले किए हैं, ऐसा नहीं कि आपने किया है। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि आप अपने कॉलेज के माध्यम से जाएंगे तो वहां पर आप अपने नाम की लिस्ट ज़रूर चेक कर पाएंगे, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि बातें आपको समझ में आई होंगी। वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अगर वीडियो भी अच्छा लगा हो तो आप एक प्यारा सा कमेंट अवश्य डालिएगा। वीडियो समाप्त करते हैं। Thanks, धन्यवाद।